नमस्कार दोस्तों, samsung TV में आपको मिलती है PC on TV features. इस फीचर्स के यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, आप laptop स्क्रीन को टीवी पे यूज़ कर पाएंगे। तो आप मान लीजिए laptop के स्क्रीन को आप टीवी पे wirelessly शेयर करना चाहते हैं तो आप शेयर कर सकते हैं। जैसे आप अपने फ़ोन के स्क्रीन को आप टीवी पे शेयर करते हैं, बड़े स्क्रीन पे देखते हैं, उसी प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, आपके laptop का स्क्रीन जो है उसको भी आप wirelessly TV स्क्रीन पे आप देख पाएंगे। तो इसके लिए आपके पास विंडो 10 एवं विंडो वर्जन सपोर्टेड होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कैसे इसे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको मिलता है वर्क स्पेस, आपको नए टीवी में मिलेगा वर्क स्पेस, पुराने टीवी मिलता है PC on TV. तो यहाँ पे इसमें आप देख सकते हैं आपको दिख रहा है विंडो PC, विंडो PC पे जाना है और यहाँ पे देख पाएंगे आपको दिख रहा है आपको screen sharing. So wireless screen sharing जो है उसके लिए पूरा आपको स्टेप यहाँ पे गाइड किया हुआ है, कैसे करना है, कहाँ कहाँ पे जानी है, आप यहाँ पे डिटेल में आप चेक कर पाएंगे। तो ये पूरा आपको गाइड दिया गया है। और ये जो है इसको यूज़ करने के लिए आपके पास जो laptop होनी चाहिए वो विंडो 10 एंड एबव होना चाहिए। तो जैसा मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे ये laptop है, इस पर आपको विंडो प्लस P जो बटन है एक साथ आपको प्रेस करना है। तो जब आप प्रेस करेंगे यहाँ पे आपको कनेक्ट टू वायरलेस डिस्प्ले आएगा, देख सकते हैं, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका सारा टीवी का मॉडल जो है यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो जाती है। तो यहाँ पे आप जो टीवी पे कनेक्ट करना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, उस मॉडल को आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं मॉडल सेलेक्ट कर लेता हूँ जो मॉडल हमें शेयर करना है जिस टीवी पे। तो देख सकते हैं मैंने ये मॉडल सेलेक्ट कर लिया है Q60B। तो ये ऑलमोस्ट सभी टीवी में आपका स्मार्ट टीवीज़ में ये अवेलेबल है, ये यूज़ कर सकते हैं आप इसे। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको कनेक्टिंग लिख रहा है। अभी मैं आपको टीवी पे दिखाता हूँ। इसे यहाँ पे देख सकते हैं आपका टीवी पे अलाउ करने के लिए बोल रहा है। सो जैसे आप इसे अलाउ करते हैं, आप रिमोट से जैसे ही इसे अलाउ करेंगे, आपका जो है ये कनेक्टिंग होगा टीवी आपका laptop के साथ। सो laptop का स्क्रीन जो है wirelessly आपका टीवी पे आ जाएगा, आपको कोई वायर यूज़ नहीं करना पड़ेगा लाइक HDMI cable. सो ये देख सकते हैं आपका laptop का स्क्रीन जो है वो टीवी पे आ चुका है। तो जो भी आप वहाँ पे वीडियो देखना चाहते हैं या कुछ भी आप रन करना चाहते हैं, आप इजीली रन कर पाएंगे। यहाँ पे आपको लाइक डिसकनेक्ट हो गया, सेटिंग वगैरह है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो इसे आप यूज़ कर पाएंगे। सो यहाँ पे आप लाइक यहाँ पे बड़े स्क्रीन पे आप मूवीज़ देखना चाहते हैं या फिर आपके laptop में कुछ PPT या ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जिसे आप शेयर करना चाहते हैं मीटिंग में, तो आसानी से wirelessly आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सो इस प्रकार आप अपने laptop के स्क्रीन को टीवी पे wirelessly आप शेयर कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल और इंटरेस्टिंग रही होंगी समझने में। सो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो हमारे देखें। सो आज के लिए इतना ही है। Thank you so much.